हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Criminal Case Trial के बारे में। Criminal Case Trial दो प्रकार का होता है। क्रिमिनल केस में पुलिस FIR द्वारा केस और परिवाद, कंप्लेंट या शिकायत द्वारा केस। पहला केस वह होता है जो कि पुलिस FIR के आधार पर होता है। दूसरा केस है कंप्लेंट केस परिवाद, जिसमें भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता BNSS की धारा 210 और 223 के तहत कोर्ट में कंप्लेंट केस परिवाद दायर किया जाता है। या हम सिर्फ पुलिस द्वारा की गई FIR केस के बारे में बात करेंगे। इसको हम तीन भागों में बांटेंगे। पहला भाग होता है जिसमें पुलिस द्वारा कोर्ट में चार्जशीट फाइल करना, चालान पेश करना, जिसमें पुलिस इन्वेस्टिगेशन होती है। दूसरा भाग होता है जिसमें कोर्ट में केस ट्रायल होता है। तीसरा भाग होता है जजमेंट, जजमेंट के बाद में अपील और दया याचिका का। भाग पहला, पुलिस इन्वेस्टिगेशन। अपराध होने के बाद सबसे पहला काम होता है उस अपराध की सूचना पुलिस को देना। जो व्यक्ति अपराध की सूचना देता है वह शिकायतकर्ता कहलाता है। जिस व्यक्ति के साथ अपराध किया जाता है वह विक्टिम, फरियादी या पीड़ित कहलाता है। और जो व्यक्ति अपराध करता है वह एक्यूज्ड, आरोपी, अभियुक्त कहलाता है। पुलिस को अपराध की सूचना देने वाला व्यक्ति पीड़ित नहीं भी हो सकता है, जैसे कोई व्यक्ति जिसने सिर्फ अपराध होते हुए देखा हो, लेकिन वह व्यक्ति उस अपराध से पीड़ित न हो और उसका हिस्सा भी न हो, वह व्यक्ति भी शिकायतकर्ता हो सकता है। पुलिस स्वयं किसी भी अपराध की शिकायत करता हो सकती है, जैसे कि कोई पुलिस ऑफिसर ड्यूटी या गश्त पर है और वो कोई अपराध होते हुए देखे तो वह पुलिस ऑफिसर स्वयं भी शिकायत करता हो सकता है। इसके अलावा पुलिस को अपने किसी मुखबिर खबरी से कोई सूचना मिले या फिर कोई अपनी पहचान बताए बिना पुलिस को सूचना दे तो उस अपराध में भी वो पुलिस ऑफिसर ही शिकायत करता होगा। जब भी पुलिस को अपराध की सूचना मिलती है उसका पहला काम होता है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 173 के तहत FIR रजिस्टर्ड दर्ज करना। अगर समय नहीं है और मौके घटना स्थल पर पहुंचना जरूरी है तो पुलिस पहले मौके पर जाकर हालात काबू में करेगी, फिर FIR दर्ज करेगी। संज्ञेय अपराध, जिसे हम गंभीर अपराध भी कहते हैं, संज्ञेय अपराध के मामले में यदि आरोपी पकड़ाया नहीं गया है तो सबसे पहले पुलिस आरोपी को ढूंढकर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 35 के तहत बिना वारंट के उसे अरेस्ट करती है। पुलिस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा उनपचास के तहत उस आरोपी की तलाशी करती है या फिर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के तहत पुलिस उस स्थान की भी तलाशी कर सकती है जहाँ पर वह अपराधी पकड़ाया गया है। जो भी सामान उस आरोपी के पास होता है, सिर्फ़ उसके कपड़ों को छोड़कर वह सभी सामान पुलिस द्वारा अपनी अभिरक्षा कस्टडी में रख लिया जाता है, अर्थात जब्त कर लिया जाता है। उस सामान की जब्ती रसीद पुलिस द्वारा आरोपी को दी जाती है। इसके बाद पुलिस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 37 के सब क्लोज ग के तहत उस आरोपी के किसी भी परिचित या रिश्तेदार व्यक्ति को आरोपी के गिरफ़्तार होने की खबर करेगी। अगर ज़रूरी हुआ तो आरोपी के दिए गए पते पर किसी पुलिस ऑफिसर द्वारा जाकर उसके घर वालों को इतला की जाएगी, यानी सूचित किया जाएगा। पुलिस FIR करने से पहले या फिर FIR करने के बाद जैसा भी उचित समझे, वैसे अपराधी एवं पीड़ित व्यक्ति को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा इक्यावन, बावन, तिरपन, एक सौ चौरासी एवं तीन सौ के तहत मेडिकल परीक्षण के लिए पास के सरकारी या प्राइवेट हॉस्पिटल में लेकर जाएगी। भारतीय न्याय संहिता बीएनएस की धारा 30 के के अनुसार भी एक डॉक्टर घायल या रोगी व्यक्ति का उसकी सहमति के बिना उसके जीवन की रक्षा के लिए उसका इलाज कर सकता है। भारतीय न्याय संहिता की धारा 200 के तहत कोई भी हॉस्पिटल पीड़ित व्यक्ति का इलाज करने से मना नहीं कर सकता। यदि मामला रेप का है तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक सौ चौरासी का सब क्लोज सिक्स के तहत डॉक्टर को रेप की जाँच की रिपोर्ट सात दिन के अंदर पुलिस थाने में भेजनी पड़ेगी। इन सब कार्रवाइयों के बाद अगर पुलिस को लगता है कि जिस धारा में केस बनता है, वो धारा जमानती है या फिर पुलिस के पास आरोपी के विरुद्ध पर्याप्त सबूत नहीं है तो फिर दोनों ही स्थितियों में आरोपी को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा चार सौ इकहत्तर के तहत पुलिस थाने से ही जमानत पर छोड़ दिया जाएगा। इसके लिए पुलिस द्वारा किसी प्रकार की जमानती की बेल बॉन्ड की मांग भी आरोपी से की जा सकती है। अगर अपराध गैर जमानती धाराओं में है, उदाहरण के लिए जैसे कि भारतीय न्याय संहिता की धारा चौसठ जैसे रेप, धारा 103 हत्या तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा अट्ठावन के तहत पुलिस आरोपी को अरेस्ट करने के 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेगी। नोट, ऐसे अपराध जिनमें सात वर्ष तक की सजा है। नोट, ऐसे अपराध जिनमें सात वर्ष तक की सजा का प्रावधान है, उसमें पुलिस किसी भी व्यक्ति को गिरफ़्तार नहीं कर सकती। पुलिस द्वारा उस व्यक्ति को थाने से सिर्फ़ नोटिस देकर छोड़ दिया जाएगा और जब पुलिस कोर्ट में चालान पेश करेगी, उस दिन उस व्यक्ति को सीधे कोर्ट में हाजिर होना होगा और कोर्ट से जमानत लेनी होगी। ये दिशा निर्देश माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा अर्नेश कुमार बनाम स्टेट ऑफ़ बिहार एआईआर 2014 के जजमेंट से आया है। इसके बाद पुलिस मजिस्ट्रेट से आरोपी की पुलिस कस्टडी मांगती है। पुलिस कस्टडी का मतलब है कि आरोपी को थाने ले जाकर उससे पूछताछ करना, जैसे कि घटना कैसे हुई, कहाँ हुई, हथियार कहाँ छुपा के रखा, अपराध में कौन कौन शामिल था आदि। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के तहत ये मजिस्ट्रेट के ऊपर है कि आरोपी को पुलिस कस्टडी में भेजना है या नहीं। Supreme court of India Manu Bhai Ratilal Patel बनाम स्टेट ऑफ़ गुजरात, जिसके अंतर्गत ये ऊपर कही गई बात कही थी। यदि पुलिस कस्टडी में भेजना है तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के सब क्लोज तीन के तहत पुलिस कस्टडी भेजना पंद्रह दिन से अधिक नहीं होगी, यानी पंद्रह दिन से ज़्यादा पुलिस कस्टडी में नहीं भेजा जाएगा। यदि पुलिस कस्टडी में नहीं भेजना होगा तो फिर मजिस्ट्रेट द्वारा आरोपी को जुडिशियल कस्टडी में जेल भेज दिया जाएगा। फिर आरोपी को जमानत देने की पावर मजिस्ट्रेट के पास ही होगी। लेकिन यदि केस सेशन कोर्ट सत्तर न्यायालय द्वारा विचारणीय है, जैसे कि हत्या या रेप का मामला है तो मजिस्ट्रेट भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 232 के तहत प्रक्रिया पूरी करने के बाद केस को सेशन कोर्ट के पास भेज देगा, सुपुर्द कर देगा। क्योंकि BNSS की धारा तेईस के तहत मजिस्ट्रेट के पास केवल उन अपराधों का विचारण करने की शक्ति है जिनमें केवल तीन वर्ष तक की सजा हो या फिर दस हज़ार रुपये जुर्माना या सामुदायिक सेवा कम्युनिटी सर्विसेज़ की सजा है। जबकि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 22 के तहत सत्तर न्यायाधीश सेशन जजेस के पास मृत्युदंड देने तक की शक्ति है। इसलिए गंभीर धाराओं में किए गए अपराधों की सुनवाई मजिस्ट्रेट नहीं कर सकते। इसीलिए मजिस्ट्रेट को केस सत्तर न्यायालय के पास भेजना पड़ता है। आरोपी द्वारा जमानत या अग्रिम जमानत लेना। अगर कोई आरोपी गिरफ़्तार नहीं हुआ है या फिर भाग गया है, वे आरोपी अपने अधिवक्ता के माध्यम से भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा चार सौ के तहत कोर्ट में अग्रिम जमानत एंटीसिपेटरी बेल का आवेदन दायर कर सकता है और जमानत ले सकता है, या फिर पुलिस द्वारा कोर्ट चार्जशीट दायर हो जाने के बाद पुलिस या कोर्ट के सामने समर्पण करके भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 480 के तहत मजिस्ट्रेट की कोर्ट से धारा चार के तहत सत्तर न्यायाधीश की कोर्ट से नियमित जमानत रेगुलर बेल भी ले सकता है। शिकायतकर्ता या पीड़ित विक्टिम व्यक्ति चाहे तो उसी बेल को कोर्ट में आपत्ति द्वारा बेल के खिलाफ ऊपर की कोर्ट, जिसमें session court, high court, supreme court में भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा चार के सब क्लोज तीन के तहत बेल कैंसिलेशन फ़ाइल कर सकते हैं, जिससे कि आरोपी को जमानत ना मिल सके। यदि मिल गई है तो जमानत को रद्द करवाई जा सके। पुलिस द्वारा केस में इन्वेस्टिगेशन करना, जिसे हम सबूत इकट्ठा करना कहते हैं। ऊपर बताई गई सभी कार्रवाइयाँ और एफआईआर रजिस्टर्ड होने के बाद पुलिस का काम होता है कि वो केस की निष्पक्ष जाँच करे और कोर्ट में चार्जशीट फ़ाइल करे। जो व्यक्ति पुलिस, एसडीओपो, टीआई, एसआई केस की जाँच करता है, उसे आईओ अर्थात इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर कहते हैं। आईओ ही केस की जाँच करता है, घटना की जगह का नक्शा बनाता है पटवारी द्वारा, ज़रूरी कागजात और सबूत व्यक्तियों से या डिपार्टमेंट से लेता है। गवाहों के धारा 180 भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में बयान दर्ज करता है। अगर आईओ जाँच में ये पाता है कि शिकायतकर्ता की शिकायत झूठी है या पर्याप्त आधार अथवा साक्ष्य नहीं है आरोपी के विरुद्ध एफआईआर दर्ज की जाए तो पुलिस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक सौ नवासी के तहत फॉल्स रिपोर्ट, जिसे हम एफआर या क्लोजर रिपोर्ट सीआर कोर्ट के सामने फ़ाइल करके केस को खत्म कर सकता है। ऐसी स्थिति में शिकायतकर्ता या पीड़ित व्यक्ति चाहे तो प्रोटेस्ट पिटीशन परिवाद पर कोर्ट में भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 210 के सब क्लोज एक के तहत केस को आगे चला सकता है और साथ ही भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के सब क्लोज चार के तहत मजिस्ट्रेट से आवेदन कर सकता है। मजिस्ट्रेट पुलिस को एफआईआर दर्ज करने के आदेश दे सकता है। अगर ऐसा नहीं है और पुलिस के पास आरोपी के खिलाफ पर्याप्त सबूत है तो फिर आरोपी के खिलाफ पुलिस द्वारा कोर्ट में चार्जशीट जिसे हम चालान या अंतिम प्रतिवेदन, इस्तगासा, अभियोग पत्र कहते हैं, वो फ़ाइल कर दी जाती है। यदि आरोपी के पास भी पुख्ता सबूत है कि पुलिस द्वारा उसे झूठा फंसाया गया है और उसके ऊपर गलत करने का आरोप लगाया गया है, FIR की गई है, तो FIR निरस्त क्वास फायर FIR कराने के लिए भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 528 उच्चतम न्यायालय की अंतर्निहित शक्तियों के तहत आरोपी हाईकोर्ट की याचिका दायर कर सकता है, जिससे कि FIR निरस्त हो सके। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के सब क्लोज तीन के तहत पुलिस द्वारा किसी भी क्रिमिनल केस में चार्जशीट फ़ाइल करने की समय सीमा 60 दिन या 90 दिन होती है, जो कि केस की धाराओं पर निर्भर करती है। जो केस बड़ी धाराओं में रजिस्टर्ड होता है, अर्थात मृत्यु, आजीवन कारावास या 10 वर्ष से ऊपर की सजा के होते हैं, ऐसे मामलों में 90 दिनों में पुलिस को कोर्ट में चार्जशीट फ़ाइल करनी होती है। बाकी अन्य सभी धाराओं में 60 दिन में पुलिस को चार्जशीट फ़ाइल करनी होती है। यदि पुलिस समय पर चार्जशीट दाखिल नहीं करती तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत ही आरोपी को जमानत मिलने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। इसे जमानत को डिफ़ॉल्ट बेल भी कहा जाता है। लेकिन यह समय सीमा का नियम तभी लागू होता है जब आरोपी जेल में हो और उसकी जमानत नहीं हुई हो। अगर आरोपी जमानत पर जेल से बाहर है तो पुलिस चार्जशीट फ़ाइल करने में 60 दिन या 90 दिन से ज़्यादा समय भी लगा सकती है। अब हम बात करते हैं चार्जशीट में क्या क्या चीज़ें शामिल होती है। दोनों पार्टियों, शिकायतकर्ता, पीड़ित और आरोपी का नाम, अपराध की सूचना की प्रकृति, पुलिस को अपराध की सूचना कैसे मिली, शिकायतकर्ता पीड़ित की शिकायत, जो शिकायत उसने की है उसका नाम और पता, पीड़ित और आरोपी की मेडिकल रिपोर्ट, आरोपी की गिरफ्तारी से संबंधित पेपर, गवाहों के जिसमें BNSS की धारा 180 के बयान, आरोपी से जब्त किया हुआ हथियार या सामान, घटना स्थल का नक्शा, अन्य कोई केस से संबंधित पेपर, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के तहत वीडियोग्राफ्स या फॉरेंसिक रिपोर्ट आदि। दूसरा भाग, Criminal case trial. पुलिस द्वारा कोर्ट में चार्जशीट चालान दायर करने के बाद आरोपी पर Criminal Case Trial शुरू हो जाता है। यदि चार्जशीट और बयानों को देखने के बाद मजिस्ट्रेट को लगता है कि आरोपी के ऊपर केस चलाने के लिए पर्याप्त आधार नहीं है, अर्थात प्रथम दृष्टया प्राइमा फेसिया केस नहीं बन रहा है, जिस पर आरोपी के खिलाफ चार्ज लगाकर केस को आगे चलाया जा सकता है, तो मजिस्ट्रेट द्वारा आरोपी को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा दो सौ बासठ के तहत सेशन कोर्ट द्वारा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 250 के तहत और परिवाद कंप्लेंट केस में मजिस्ट्रेट द्वारा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा दो सौ अड़सठ के तहत उन्मोचित डिस्चार्ज कर दिया जाता है। यदि मजिस्ट्रेट को लगता है कि केस चलाने के लिए पर्याप्त आधार है तो फिर ट्रायल शुरू किया जाता है। सबसे पहले आरोपी को या उसके अधिवक्ता को चार्जशीट की कॉपी दी जाती है। अगर कॉपी में कोई कमी है या चार्जशीट से संबंधित सभी दस्तावेज़ नहीं दिए गए हैं तो आरोपी के अधिवक्ता भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 230 के तहत कोर्ट के सामने आवेदन करके उन दस्तावेजों की कॉपी कोर्ट से ले लेते हैं या फिर चार्जशीट की कमियों को कोर्ट में बताकर ऑर्डर शीट पर लेख बंद करवाते हैं, जिससे कि वे बातें कल को केस के फाइनल आर्ग्यूमेंट के समय आरोपी के खिलाफ नहीं जाए। ऑर्डर शीट वह होती है जिस पर पेशी के दिन कोर्ट में क्या कार्रवाई हुई, वह सब लिखा जाता है। चार्ज फ्रेम। चार्जशीट के पेपर की कार्रवाई पूरी होने के बाद, अर्थात आरोपी के अधिवक्ता को दस्तावेज़ चार्जशीट की कॉपी को प्राप्त हो जाने के बाद चार्ज पर बेस आर्ग्यूमेंट होती है। इसके लिए एक पेशी नियत की जाती है। चार्ज का मतलब होता है आरोपी पर धाराएँ लगाना कि किस धारा में उस पर केस बनता है और किन धाराओं में उस पर केस चलना चाहिए। इसे चार्ज फ्रेम करना कहा जाता है। चार्जशीट को पढ़ने के बाद यदि कोर्ट को लगे कि आरोपी पर चार्ज फ्रेम करना बनता है, लेकिन पुलिस ने जो धाराएँ लगाई हैं वह धाराएँ सही नहीं है, तो कोर्ट भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा दो सौ उनचालीस और 244 के तहत उन धाराओं को बदलकर नई धाराओं में भी चार्ज लगा सकती है। चार्ज फ्रेम किए जाने के बाद कोर्ट आरोपी से पूछती है कि क्या उसे अपना गुनाह कबूल है। अगर वह अपना गुनाह कबूल कर लेता है तो उसे उसी वक्त अगली पेशी पर सजा सुना दी जाती है और Criminal Case Trial यहीं पर समाप्त हो जाता है। लेकिन आमतौर पर आरोपी द्वारा गुनाह कबूल नहीं किया जाता और कोर्ट में आरोपी कहता है कि वह Criminal Case Trial फेस सामना करने के लिए उस स्थिति के लिए सुनवाई शुरू की जाती है, जिसे ट्रायल प्रोग्राम कहा जाता है। गवाही। Criminal Case Trial शुरू होने के बाद इस स्टेज पर पुलिस द्वारा चार्जशीट में दी गई गवाहों की लिस्ट के अनुसार भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 142 के तहत मुख्य परीक्षण चीफ एवं प्रति परीक्षण जिरे क्रॉस एग्जामिनेशन के तहत गवाहों की गवाही होती है। अभियोजन पीड़ित पक्ष की ओर से जो गवाह होते हैं, उन्हें पीडब्ल्यू प्रोजेक्शन विटनेस कहते हैं। आरोपी पक्ष की ओर से जो गवाह होते हैं, उन्हें डीडब्ल्यू डिफेंस विटनेस भी कहा जाता है। ये गवाह क्रम क्रमबार होते हैं, जैसे P W one P W two P W three ऐसे, तथा D W one D W two D W three आदि। और यदि इन गवाहों के द्वारा कोई सबूत कोर्ट में पेश किया जाता है तो उसे E X P one E X P two E X P three D three के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। सबसे पहले विक्टिम पीड़ित शिकायतकर्ता की गवाही होती है। इसके बाद कोई पब्लिक विटनेस जैसे कि घटना के वक्त कोई चश्मदीद गवाह हो तो उसकी गवाही होती है। इसके बाद पुलिस और डॉक्टर या फोरेंसिक लैब वालों की होती है, जो कि केस के अनुसार दिए गए हो। सबसे लास्ट में आईओ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स की गवाही होती है। सबसे पहले अभियोजन पीड़ित पक्ष के अधिवक्ता, सरकारी वकील, एडीपीओ या एजीपी अभियोजन पक्ष के गवाहों का मुख्य परीक्षण एग्जामिनेशन इन चीफ करते हैं। इसके बाद आरोपी के अधिवक्ता उसे बचाने के लिए अभियोजन पक्ष के गवाहों का मुख्य परीक्षण हो जाने के बाद उनसे जिरह क्रॉस करते हैं। इसे प्रति परीक्षण क्रॉस एग्जामिनेशन करना भी कहा जाता है। यह ध्यान में रखने वाली बात यह है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन और एक सौ चौवन के तहत आरोपी के अधिवक्ता अभियोजन पक्ष के गवाहों से ऐसा बिना आधार के कोई प्रश्न नहीं करेगा, फिर या आइस ऑपरेशन यानी उसके आँखों से कोई इशारा नहीं करेगा जिससे कि गवाहों के चरित्र पर आंच आए या वह अपमानित हो। यदि आरोपी के अधिवक्ता ऐसा कोई प्रश्न कोर्ट की अनुमति के बगैर पूछते हैं तो न्यायालय की अवमानना कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कहलाएगा। और ऐसी स्थिति में वह मजिस्ट्रेट या न्यायाधीश आरोपी के अधिवक्ता की रिपोर्ट हाई कोर्ट या बार काउंसिल से कर सकते हैं। फिर आगे यदि अधिवक्ता के विरुद्ध कोई कार्रवाई करनी है तो हाई कोर्ट या बार काउंसिल करेगी। इसके लिए प्रति परीक्षण क्रॉस एग्जामिनेशन में इन बातों का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। प्रति परीक्षण क्रॉस एग्जामिनेशन जो आरोपी के अधिवक्ता द्वारा किया जाता है, क्रिमिनल केस में सबसे अहम भाग होता है। इसी में आपके अधिवक्ता की काबिलियत देखी जाती है कि वे केस को किस प्रकार अपने अनुसार मोड़ के आरोपी को बचा सकता है। इसके बाद अभियोजन पक्ष के अधिवक्ता भी आरोपी पक्ष के गवाहों से इसी प्रकार के गवाही कराते हैं। यदि कोई नया साक्ष्य या तथ्य बात कोर्ट के सामने आती है तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 143 के सब क्लोज तीन के तहत फिर से इसे गवाही कराई जा सकती है। इसे पुनः परीक्षण कहा जाता है। अगर कोई अभियोजन पक्ष का गवाह या सरकारी गवाह अपने बयान से मुकर जाए या होस्टाइल हो जाए तो सरकारी वकील भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा एक सौ सत्तावन के तहत खुद उस गवाह से जिरे क्रॉस करते हैं। ये साबित करने के लिए कि वो गवाह जानबूझकर झूठ बोल रहा है और आरोपी को फ़ायदा पहुंचाना चाहता है या आरोपी से मिल गया है। यदि कोई गवाह किसी प्रश्न का उत्तर देने से बच रहा है या मना कर रहा है तो कोर्ट चाहे तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा एक और 150 के तहत किसी गवाह को प्रश्न का उत्तर देने के लिए मजबूर भी कर सकती है। अगर कोई पीड़िता लड़की, महिला रेप विक्टिम है और उसकी किसी मजिस्ट्रेट के सामने भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के बयान दर्ज हुए हैं और केस सेशन कोर्ट द्वारा विचारणीय है तो उस मजिस्ट्रेट को भी जिसके समक्ष पीड़िता के BNSS की धारा एक के तहत बयान हुए हैं, उस मजिस्ट्रेट की गवाही के लिए सेशन कोर्ट द्वारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 की धारा 127 के तहत बुलाया जा सकता है। अभियोजन पक्ष की गवाही होने के बाद आरोपी पक्ष अपने बचाव के लिए अपनी गवाही करवा सकता है या फिर किसी और व्यक्ति की गवाही भी इसमें वो कोई सबूत जो उसके पक्ष में हो या उसको पेश करना हो या फिर किसी व्यक्ति या संस्था या सरकारी या गैर सरकारी संस्था को कोर्ट द्वारा बुलवा कर पेश करवा कर अपना पक्ष रखता है। भारत नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 530 के तहत गवाही सम्मन या वारंट भेजना आदि ये चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भी की जा सकती हैं। दोनों पक्ष, पीड़ित पक्ष और आरोपी पक्ष की गवाही के बाद भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा तीन सौ बावन के तहत केस अंतिम बहस फाइनल आर्ग्यूमेंट में लग जाता है, जिसमें दोनों पक्ष के अधिवक्ता अपने पक्ष समर्थन की बातें कोर्ट के सामने रखते हैं। अगर बहस में समय लगता है तो फिर उसे अगली पेशी पर पूरा किया जाता है। ये बहस लिखित रूप में भी हो सकती है, जिसे अंतिम लिखित तर्क भी कहा जाता है। जजमेंट। केस में बहस पूरी होने के बाद भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा तीन सौ और तीन सौ के तहत कोर्ट द्वारा जजमेंट दिया जाता है। अगर आरोपी को बरी दोष मुक्त या एक्विटल कर दिया है तो ठीक है, नहीं तो फिर उसे सजा सुनाई जाती है। दोषी को सजा सुनाने के लिए तारीख नियत की जाती है। अब वो फांसी, आजीवन कारावास, सश्रम कारावास कारावास या फाइन या जुर्माना भरने या सामुदायिक सेवा या फिर सिर्फ़ कोर्ट में सारा दिन खड़े रहने या अन्य किसी और प्रकार के काम करने का भी हो सकती है।
अगर कोर्ट को किसी केस में आरोपी को दोषी करार देते हुए मृत्युदंड की सजा देनी होती है तो वो ट्रायल कोर्ट, सेशन कोर्ट सजा सुनाने से पहले फांसी की सजा के लिए कंफर्मेशन के लिए फैसले की कॉपी को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 407 के तहत हाईकोर्ट भेजती है। हाईकोर्ट भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 409 के तहत या उस मृत्युदंड की पुष्टि कर देती है या फिर मृत्युदंड को दूसरी सजा में बदल सकती है, जैसे कि आजीवन कारावास या हाईकोर्ट बिना विलंब किए मृत्युदंड की पुष्टि अन्य सजा के आदेश की कॉपी को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 412 के तहत सेशन कोर्ट को वापस भेज देती है। जब ट्रायल कोर्ट सेशन कोर्ट को फांसी के मामले में हाईकोर्ट से कंफर्मेशन मिल जाती है तो वह आरोपी को फांसी की सजा सुना देती है। इसके बाद दोषी व्यक्ति हाईकोर्ट में अपील दाखिल कर सकता है या उसे फांसी नहीं दी जाए। इसमें वह केस में अपने मज़बूत पहलुओं और अपनी सामाजिक, पारिवारिक और आर्थिक मजबूरियों का हवाला देता है और सेशन कोर्ट द्वारा निर्णय में दी गई गलतियों को हाईकोर्ट के सामने अधिवक्ता के माध्यम से रखता है। लेकिन अगर फिर भी हाईकोर्ट उसकी मृत्युदंड की सजा को अपील में कंफर्म पुष्ट कर देता है तो इस निर्णय की अपील करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। अपील पेंडिंग लंबित रहने के दौरान भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 430 के तहत आरोपी अपीलीय कोर्ट में जमानत पर रिहा किए जाने के लिए आवेदन कर सकता है। अब ये अपीलीय न्यायालय के ऊपर है कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट की आरोपी की जमानत पर रिहा करना है या नहीं। यदि फांसी की सजा मृत्युदंड दी गई है तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 455 के तहत अपील का निर्णय आने तक उसकी फांसी रोक दी जाती है। अगर सुप्रीम कोर्ट से भी अपील खारिज हो जाए, अर्थात सुप्रीम कोर्ट मृत्युदंड की सजा को बरकरार रखे तो ट्रायल कोर्ट, सेशन कोर्ट उसे मृत्युदंड फांसी की सजा को कंफर्म या पुष्टि कर देती है। अगर आरोपी को सजा उम्र कैद, आजीवन कारावास या इससे कम की होती है तो फिर ट्रायल कोर्ट, सेशन कोर्ट को हाई कोर्ट से कंफर्मेशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। Criminal Case Trial का तीसरा भाग अपील। अगर दोषी को सजा तीन साल या इससे कम की सुनाई गई है तो आरोपी को उसी कोर्ट से निर्णय सुनाने के दिन ही तुरंत बाद भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 430 के सब क्लोज तीन के तहत जमानत मिल जाती है। यदि सजा तीन साल से ऊपर की सुनाई गई है तो फिर आरोपी को जेल जाना होता है। फिर वो ऊपर की कोर्ट, अपीलीय कोर्ट में अपनी बेल जमानत के लिए आवेदन कर सकता है। मौत की सजा में परिसीमा अधिनियम, लिमिटेशन एक्ट मर्यादा अधिनियम के आर्टिकल 115 के तहत आरोपी के पास 30 दिन का समय होता है अपील करने के लिए।
जिस दिन से उसे मौत की सजा सुनाई गई है और बाकी अन्य प्रकार की सजा में हाई कोर्ट में तीस दिन तथा किसी अन्य कोर्ट में साठ दिन का समय अपील करने के लिए आरोपी के पास होता है। इसी प्रकार मौत की सजा में परिसीमा अधिनियम के आर्टिकल 133 के तहत सुप्रीम कोर्ट में स्पेशल लीव पिटीशन दायर करने का समय 60 दिन का होता है और अन्य अपराधों में 90 दिन का। अगर आरोपी को मजिस्ट्रेट की कोर्ट से सजा मिली है तो आरोपी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 415 के तहत ऊपर की कोर्ट जो कि सेशन या हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट जो भी हो, वहाँ पर अपील कर सकता है। शिकायतकर्ता पीड़ित को लगे कि आरोपी को सजा कम मिली है या दोष मुक्त हो गया है तो फिर वह शिकायतकर्ता पीड़ित भी ऊपर की कोर्ट में आरोपी को ज़्यादा सजा दिलाने के लिए अपील भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 418 राज्य सरकार व 419 के तहत कर सकता है। हालाँकि कुछ मामले ऐसे होते हैं जिनके तहत कोई अपील नहीं की जा सकती। यह प्रावधान भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा दो सौ पंचानवे, धारा 416, धारा 417 के तहत निर्धारित किए गए हैं। दया याचिका, जिसे हम मर्सी पिटीशन कहते हैं, अगर दोषी व्यक्ति को फांसी की सजा सुनाई गई है और हाई कोर्ट तथा इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में भी अपील खारिज हो जाती है तो दोषी व्यक्ति संविधान के अनुच्छेद 161 के तहत अपने राज्य के राज्यपाल, गवर्नर और राष्ट्रपति प्रेसिडेंट के पास संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत दया याचिका लगा सकता है। पहले राज्यपाल को फांसी, मृत्युदंड की सजा माफ करने का अधिकार नहीं था, केवल राष्ट्रपति ही फांसी, मृत्युदंड की दया याचिका पर विचार कर सकते थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट द्वारा द स्टेट ऑफ हरियाणा बनाम राजकुमार 2021 के ऐतिहासिक निर्णय में राज्यपाल को भी यह शक्ति प्रदान की गई है। पुनर्विचार याचिका रिव्यू पिटीशन और उपचारात्मक याचिका क्यूरेटिव पिटीशन। संविधान का अनुच्छेद एक सुप्रीम कोर्ट को अपने निर्णयों पर पुनर्विचार करने तथा सुधारने की शक्ति देता है। संविधान के अनुच्छेद एक के तहत दोषी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन पुनर्विचार याचिका लगा सकता है, जिससे कि सुप्रीम कोर्ट अपने ही निर्णय पर दोबारा विचार कर सके। यदि रिव्यू पिटीशन पुनर्विचार याचिका में भी सुप्रीम कोर्ट अपना निर्णय कायम रखे और मृत्युदंड की सजा को बरकरार रखे, तो फिर दोषी व्यक्ति के पास आखिरी और अंतिम उपाय ये रहता है, वह दोषी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में उपचारात्मक याचिका क्यूरेटिव पिटीशन दायर करे। क्यूरेटिव पिटीशन शब्द की उत्पत्ति क्योर शब्द से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है उपचार। उपचारात्मक याचिका में ये बताना आवश्यक होता है कि याचिकाकर्ता किस आधार पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चुनौती दे रहा है।
उपचारात्मक याचिका तब दाखिल की जाती है जब किसी आरोपी की राष्ट्रपति के पास भेजी गई दया याचिका और सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन, पुनर्विचार याचिका दोनों ही खारिज कर दी जाती है। उपचारात्मक याचिका की उत्पत्ति सुप्रीम कोर्ट द्वारा रूपा अशोक हुर्रा बनाम अशोक हुर्रा 2002 के वाद में हुई। संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत उपचारात्मक याचिका सुप्रीम कोर्ट में लगाई जाती है। यदि उपचारात्मक याचिका भी खारिज हो जाती है तो फिर आरोपी को फांसी या मृत्युदंड की सजा से कोई नहीं बचा सकता, उसका मरना तय हो जाता है। इसी के साथ Criminal Case Trial समाप्त हो जाता है। यदि किसी व्यक्ति को झूठा फंसाया गया है और उसके खिलाफ गलत FIR दर्ज कराकर उस व्यक्ति को गिरफ्तार करा दिया गया है एवं केस की सुनवाई के दौरान मजिस्ट्रेट को लगता है आरोपी व्यक्ति की गिरफ्तारी गलत थी, ऐसी स्थिति में मजिस्ट्रेट BNSS की धारा तीन सौ निन्यानवे के तहत फरियादी पीड़ित व्यक्ति को आदेश कर सकते हैं कि फरियादी बतौर हर्जाना आरोपी व्यक्ति को प्रतिकर राशि दे जो हजार रुपए तक का हो सकता है। इन सभी प्रक्रियाओं के दौरान यदि आरोपी जमानत पर जेल से बाहर है और किसी कारणवश पेशी पर कोर्ट नहीं जा पाता तो नीचे दी गई BNSS की धाराओं के अंतर्गत हाजिरी माफी या स्थायी हाजिरी माफी का आवेदन कोर्ट में कर सकता है। पेशी में हाजिरी माफी, अगर आरोपी जिसका केस कोर्ट में चल रहा है वो किसी कारणवश उस दिन पेशी पर नहीं आ सकता तो वह अपने अधिवक्ता के माध्यम से भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 355 के तहत कोर्ट में आवेदन करके उस दिन नहीं आने का कारण देकर कोर्ट में जाने से बच सकता है। यदि वह ऐसा नहीं करता है तो कोर्ट उसके विरुद्ध वारंट जारी कर देगी। स्थायी हाजिरी माफी, आरोपी अपनी कोई मजबूरी जैसे कि कोई बीमारी, वृद्धावस्था या कोर्ट से उसके घर की दूरी या अन्य सुरक्षा के कारणों का हवाला देकर वो अपने अधिवक्ता के माध्यम से भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा 228 के तहत कोर्ट से स्थायी हाजिरी माफी परमानेंट एग्जम्पशन ले सकता है। इसमें उसे हर पेशी पर कोर्ट आने से छूट मिल जाती है। आरोपी को सिर्फ चार्ज फ्रेम करने के लिए और अंत में जजमेंट निर्णय के समय ही कोर्ट में आना होता है। यदि किसी वजह से मजिस्ट्रेट या सत्र न्यायाधीश छुट्टी पर हैं तो केस प्रॉपर ऑर्डर की स्थिति में आ जाता है। अर्थात जब मजिस्ट्रेट या सत्र न्यायाधीश छुट्टी से वापस आए तो केस को किस कार्रवाई के लिए आगे बढ़ाना है, यह आदेश मजिस्ट्रेट या सत्र न्यायाधीश छुट्टी से वापस आने के बाद स्वयं करते हैं। इसलिए केस की इस स्थिति को प्रॉपर ऑर्डर समुचित आदेश कहा जाता है। ट्रायल के बीच में केस खत्म करने के उपाय। राजीनामा, यदि पीड़ित शिकायतकर्ता और आरोपी के बीच कोई समझौता हो जाता है तो BNSS की धारा तीन सौ में बताए गए नियमों के तहत राजीनामा करके केस को खत्म कर सकते हैं। प्ली बार्गेनिंग सौदा अभिवाक। यदि राजीनामा नहीं होता तो BNSS की धारा 290 के तहत प्ली बार्गेनिंग सौदा अभिवाक का आवेदन देकर आरोपी अपनी सजा कम एक चौथाई करवाने के लिए अधिवक्ता के ज़रिए आवेदन कर सकता है। प्ली बार्गेनिंग सिर्फ़ उन धाराओं के अपराधों के लिए होती है जिनमें सात वर्ष तक की सजा का प्रावधान है। रेप और हत्या जैसे केस में यदि अभियोजन पक्ष के सभी गवाह अपने बयान बदल दे और आरोपी के पक्ष में गवाही दे दे तथा आरोपी के खिलाफ कोई पुख्ता सबूत भी न हो, जैसे कि मेडिकल रिपोर्ट, जब्ती या आरोपी के घटना के समय उपस्थिति आदि तो ऐसी स्थिति में भी आरोपी को दोष मुक्त किया जा सकता है।